बांगलादेश में अब भी देश में हिंसा का दौर खत्म नहीं हुआ है। बांगलादेश में दक्ता पलट के 72 घंटे बाद अंतरीम सरकार बनी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल क्या आप हिंदू सुरक्षित होंगे। नोबल पुरसकार विजेता मुहम्मद योनुस के नेत्रे तुमें नई सरकार ने कमान समभाले। लेकिन सबार फेर भई क्या आप हिंदूओं पर हमले रुकेंगे। पेशे से अर्थ शास्त्री मुहम्मद योनुस ने अंतरिम सरकार की कमान तो समहल ली। लेकिन बांगलादेश के प्रमुख का ये पद काटो भरे ताज से कम नहीं है। क्योंकि शेख हसीना के तक्ता पलट के बाद भी बांगलादेश में हालात समहलने की बजाए और पिगड़ गये। हिंदूओं पर हमले हो रहे हैं, मंदिरों पर हमले हो रहे हैं, पूरु सेना अधिकारियों के घरों को जलाया जा रहा है। आंदोलन के नाम पर अब भी लूट हो रही है। रधान मंत्री मोदी ने बांगलादेश के अंतरिम सरकार के मुक्षया को बधाई देने के साथ भी, उन चुनोतियों से निपटने के लिए भी कहा, जिन चुनोतियों से बांगलादेश फिलहाल गुसर रहा है। पी-म ने एक्स पर पोश्ट के जरिये लिखा। प्रॉपसर मुहम्मद योनस को उनकी नई जिम्मेदारियां समालने पर मेरी शुक कामना है। कि हिंद्वों पर हो रहे हमलों का आंदोलन से कोई नाता नहीं है। वक्तों के आई बहुते चोटे से ब्रेक का ख़बरों का सिलसिला लगातार चारी है। झाल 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 झाल